नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त आपका होस्ट आर के और आप देख रहे हैं RK TRADING. तो चलिए शुरू करते हैं वो चैलेंज वाला जो आ, ट्रेडिंग है, ये दिक्कत कर रहा है। नियो ट्रेडिंग था ना, उसको ओपन कर लेता हूं और साथ ही चार्ट देखने के लिए ये ओपन कर लेता हूं और एक्सेल सीट भी ना ओपन करना है। चलिए गूगल शीट जो कल वाला था वो भी कर लेता हूं ओपन। ओपन कर लिया दोस्तों। अभी ऑर्डर में आप देखिए तो कोई भी ऑर्डर मेरा नहीं है, पोर्टफोलियो में देखिए तो कोई पोजीशन नहीं है। हाँ, फंड आप जरूर देख लीजिए, जो फंड कल हम लोगों का उनचास हज़ार सात सौ अस्सी था, आज पचास हज़ार सात सौ चौरानवे हो गया कल का प्रॉफिट जोड़ के। एक्चुअल मैं जब रात में देख रहा था और इसमें चलिए मैं आप लोगों को एक चीज़ बताता हूँ और समझाने की कोशिश करता हूँ, लेकिन पहले कुछ कॉल्स वगैरह आप लोगों को दे दूँ उसके बाद ही ना, तभी तो इसमें चार्ट देखेंगे। वो क्या समझाना है मैं यहाँ पे बताता हूँ आप लोगों को, है ना। एक मिनट, आ, कल जो मुझे प्रॉफिट काट के पैसा आया ना, वो मैंने कॉन्ट्रैक्ट नोट में देखा तो वो मुझे आया है आठ सौ पैंसठ रुपये ना हम लोगों ने बुक किया था। एक बार मैं इस पर देख लूँ, आ, मुझे मिला है आठ सौ बासठ रुपये का प्रॉफिट हुआ था ना, आठ सौ छियासठ रुपये सत्तर पैसे का, जो काट के मुझे मिला है आठ सौ पंद्रह रुपया चौदह पैसा मिला, आठ सौ पंद्रह रुपया चौदह पैसा, यानी कि ब्रोकरेज वगैरह काट लिया। क्या क्या चीज़ का ब्रोकरेज काटा है ये भी मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ। देखिए इसमें काटा है taxable value of supply brokerage zero point zero one, उसके अलावा transaction charges plus A B fee काटा है नौ रुपया नाइन पॉइंट सेवन नाइन रुपीज़, यानी कि नौ रुपया अस्सी पैसा, एक रुपया छिहत्तर पैसा अलग से फिर काट लिया है वो जीएसटी वगैरह कुछ जोड़ के तो, और छत्तीस रुपया आई जीएसटी काटा है, S T S T T काटा है छत्तीस रुपया, चार रुपया स्टाम्प ड्यूटी काटा है, ठीक है। तो टोटल काट पीट के आठ सौ पंद्रह रुपया मुझे दिया है। तो यहाँ पर जो मैं एक्सेल सीट में लिखूंगा ना, ये नेट नेट पीएल, ठीक है, नेट पीएल ये मुझे मिला है आठ सौ पंद्रह रुपया, ये लिख देता हूँ। अभी इसमें एक कॉलम और मैं बढ़ाऊंगा, लेकिन पहले मैं कुछ कॉल्स वगैरह आप लोगों को दे दूं उसके बाद। और कॉल्स के लिए यहाँ पर मार्केट देखें, ये यार ये हट, ये तो खाली कहता है अकाउंटे खोलो, ट्रेड डॉट ये खोलना है ना, अकाउंट क्यों खोलूंगा, अकाउंट बहुत जगह मेरा खुला हुआ है। चलिए तो बैंक nifty पहले देखे क्या चल रहा है, पहले आप लोगों को कुछ कॉल दे दूं फिर मैं भी लेने की कोशिश करूंगा। थोड़ा सा ऊपर से सही जगह से प्रॉफिट बुकिंग तो है, लेकिन ठीक है, ऐसे इसमें कोई खराबी नहीं लग रहा है। पचास हज़ार इक्यावन हज़ार दो सौ का कॉल ऑप्शन, इक्यावन हज़ार, अच्छा फायस तो है ही चार्ट देखने के लिए, इक्यावन हज़ार दो सौ का call option by B N, इक्यावन दो सौ का सी ए भव। इसको मैं यहाँ पे चार्ट देखने के लिए इक्यावन हज़ार दो सौ का कॉल ऑप्शन, इक्यावन दो सौ का सी, ये आ गया कॉल। खुल जा भाई, इक्यावन हज़ार दो सौ का सी, इसका चार्ट चल रहा है। हाँ, ये 205 के ऊपर लेना है, 205 स्टॉप लॉस लेना है, 180 काफ़ी है, टारगेट हो जाएगा 230 से 255 का। एक तो ये हो गया, इसको ध्यान में रखिए, इस एरिया के ऊपर निकलेगा तब। अच्छा, इसको मैं अपने ऐप पर भी डाल दूं, ये आ गया, और अपना WhatsApp चैनल पर भी डाल दूं, ये भी आ गया। एक तो ये हो गया। दूसरा, अब जरा से कोल इंडिया का देखें क्या चल रहा है। कोल इंडिया, कोल इंडिया 400, देखिए कोल इंडिया में आज मेरा लग रहा है चार सौ चौरासी पचासी कोल इंडिया, और एक स्टॉक है टाटा कंज्यूमर, दोनों में से देखें Tata consumer, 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 Tata consumer भी ठीक है, टाटा कंज्यूमर भी अच्छा है, 1200 के ऊपर गया हुआ है तो ठीक ठाक ही लग रहा है टाटा कंज्यूमर, टाटा कंज्यूमर और कोल इंडिया। चलिए ट्रेड लेने की कोशिश करता हूँ। देखिए यहाँ पर मैं एक्सेल सीट में ना एक कॉलम बढ़ाने वाला हूँ, वो मैं आपको बता देता हूँ रीज़न उसका, और वो क्या बढ़ाऊंगा वो भी मैं बताता हूँ। फंड आपने देख लिया, बढ़ गया। अब चलिए हम देखते हैं, यहाँ इसको तो मोबाइल ऐप से लेता, लेना पड़ेगा ना, यहाँ भी लॉगिन दे दूँ कोटक न्यू में। और अभी आप देखिए ऑर्डर कुछ है नहीं, नील बटा सन्नाटा है। कोल इंडिया मुझे लग रहा है coal India, coal India, coal India, एक से दो ट्रेड करना पड़ सकता है, ठीक है, एक से दो ट्रेड करना पड़ सकता है। तो कोल इंडिया एक stocks उठाता हूँ, कोल इंडिया को बाय करूँगा और इंट्राडे में तो लग रहा है उनतीस हज़ार दो सौ उनतीस रुपया तीन सौ क्वांटिटी को अगर मैं बाय करता हूँ तो, तो थोड़ा सा इस जगह पर देखना पड़ेगा। बाकी बैंक nifty का लेवल कहाँ चल गया, इक्यावन एक सौ सड़सठ, कोई दिक्कत नहीं है बैंक nifty का भी। तो मैं इसको ले रहा हूँ मार्केट प्राइस पे 300 क्वांटिटी को मैंने बाय किया कोल इंडिया को, मैं बाय साइड इसको देख रहा हूँ फिलहाल कोल इंडिया को। और अब देखिए कोटक इस पर आ गया, एक पोजीशन क्लोज हो गया, यानी कि पोजीशन हमारा बन चुका है। अब हम पोर्टफोलियो में आएंगे, अब पोजीशन में देखेंगे तो देखिए पंद्रह रुपये का प्रॉफिट है, ठीक है। अब नील बटा संतरा कितना में मिला है, चार सौ छियासी रुपया पंचानवे पैसा पे मिला है और अभी चार सौ छियासी रुपया नब्बे पैसा चल रहा है, अब पंचानवे चल रहा है, तो कॉस्ट टू कॉस्ट चल रहा है। मुझे लेना है वही, समझिए दो से तीन परसेंट का मामला बन जाए, तीन परसेंट मिल जाए, चार परसेंट मिल जाए, तो पाँच परसेंट मिल जाए, कोई दिक्कत नहीं। इन्वेस्टमेंट हुआ है तीस हज़ार का, ठीक है, कितने का इन्वेस्टमेंट हुआ है, तीस हज़ार का। फंड आप देखिए तीस हज़ार का लगभग इन्वेस्टमेंट हो गया, उनतीस हज़ार का कुछ रुपए का हुआ है। तो हम कैलकुलेटर ओपन करते हैं, उनतीस हज़ार है ना, उनतीस हज़ार का तीन परसेंट भी अगर हम मान के चलें, उनतीस हज़ार का आ, का तीन परसेंट भी अगर देखें तो आठ सौ सत्तर रुपया होता है। तो हमारा टारगेट होगा आठ सौ सत्तर रुपये के आसपास में, ठीक है। अभी पंद्रह रुपया चल रहा है माइनस, अभी साठ रुपया पॉजिटिव था, पंद्रह रुपया पॉजिटिव हो गया। और इसको हम चार्ट पर देखते हैं क्या, आ, कोल इंडिया ना, इसका चार्ट देखते हैं कोल इंडिया का, कोल इंडिया का चार्ट, इसके चार्ट पे शायद ये सब ऑप्शन नहीं आता है बाय सेल वाला। कोल इंडिया थोड़ा नीचे आ रहा है बैंक nifty के साथ में। टाटा कंज्यूमर एक था ना, टाटा कंज्यूमर, टाटा कंज्यूमर यहाँ बारह सौ पाँच चल रहा है ये। और एक स्टॉक मैं लूँगा टाटा कंज्यूमर को भी बाय साइड में रखूंगा, ठीक है। तो दो ट्रेड लूंगा, टाटा कंज्यूमर, को भी मैं बाय करूंगा इंट्राडे में, और इसमें अगर हंड्रेड क्वांटिटी में मुझे लग रहा है चौबीस हज़ार एक सौ उनचालीस रुपया, फंड है मात्र इक्कीस हज़ार का, तो हम इसको कम कर लेंगे, अस्सी क्वांटिटी कर लेंगे, अस्सी से पचासी नब्बे भी डाल सकते हैं, नहीं नब्बे नहीं लेगा, पचासी लेगा, ठीक है। तो ये डाल दिया और इसको मैंने कर लिया बाइंग। टाटा कंज्यूमर को मैंने बाय किया है। ऑर्डर में चल के आपको दिखाता हूँ, दो गो पोजीशन हो गया है और इसको मैंने बाय किया एवरेज प्राइस बारह सौ आठ रुपया पंद्रह पैसे पे पचासी शेयर। तो पोर्टफोलियो में आएंगे पोजीशन, देखिए पाँच दो सौ बयालीस रुपये का लॉस हो रहा है, एक सौ उनहत्तर। कैसे कैसे लॉस हो रहा है वो देखते हैं। यहाँ पे इसको मैं ऊपर कर देता हूँ, चार चौंतीस रुपये का बारह रुपये का प्रॉफिट है। तो कोल इंडिया का मैं लॉस बुक करूँगा क्योंकि ये मुझे नहीं दे रहा है अभी फ़िलहाल, मामला इसका थोड़ा ख़राब है, तो मैं कोल इंडिया से तुरंत से इससे निकल जाऊंगा। देखिए ये आपको करना आना चाहिए, अगर आप ये नहीं करेंगे, अपना लॉस का ट्रेड नहीं काटेंगे, तो देखिए ये मैंने काट दिया, कोल इंडिया अब हाईलाइट्स ख़त्म हो गया और टाटा कंज्यूमर में मैं पोजीशन को ऐड कर दूंगा, ठीक है। टाटा कंज्यूमर में मैं पोजीशन को ऐड कर दूंगा उतना ही शेयर जितना मैंने लिया है। बाय मोर में जाके अस्सी क्वांटिटी डालता हूँ, अस्सी ना पचासी क्वांटिटी डालता हूँ और दो सौ पचपन। अभी टाटा कंज्यूमर का चार्ट ठीक है, टाटा कंज्यूमर, और मैंने मारा इसको बाइंग। तो अभी देखिए टाटा कंज्यूमर में मेरा ट्रेड बढ़ गया होगा, एक सौ सत्तर क्वांटिटी हो गया, ठीक है, एक सौ सत्तर से। इसमें जो लॉस बुक हुआ है एक सौ पंचानवे रुपये का लॉस बुक हुआ है। आप देखिए कोल इंडिया में एक सौ पंचानवे रुपये का लॉस बुक हुआ है, टाटा कंज्यूमर में पचासी रुपये का प्रॉफिट चल रहा है, देखिए अड़सठ हो गया। तो अभी ये देखते हैं, अब टाटा कंज्यूमर में मुझे जो फंड यूटिलाइज हुआ है टोटल फंड, उसको देखते हैं पहले। फंड अभी देखिए नौ हज़ार तीन सौ चौंसठ रुपया, तो हमने कितना का फंड यूज किया ये समझते हैं, है ना। इक्यावन हज़ार था ना, इक्यावन हज़ार आठ सौ माइनस नौ हज़ार तीन सौ, तो बयालीस हज़ार का लगभग फंड यूज हुआ है। और इसका हम लोग अगर तीन परसेंट देखें का तीन परसेंट लेना है, बयालीस हज़ार पाँच सौ का तीन परसेंट, बयालीस हज़ार पाँच सौ का तीन परसेंट लेना है तो हमारा आता है बारह सौ पचहत्तर रुपया, यानी कि बारह सौ टका पकड़े चलता है, बारह सौ हज़ार रुपया ये हमारा होगा फिलहाल। ये अभी देखते हैं हमारा तो क्या आता है टाटा कंज्यूमर में। देखिए टाटा कंज्यूमर है पॉजिटिव, उसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं। हालांकि कोल इंडिया भी पॉजिटिव ही है, उसमें भी खराबी नहीं है। देखिए बैंक nifty के नीचे आ गया है, इक्यावन हज़ार एक सौ का पुट के तरफ में भी नज़र रखना चाहिए था, खैर कोई दिक्कत नहीं।
मिल जाएगा इसमें भी अगर आप लेना चाहें दो सौ पंद्रह सोलह के ऊपर बाय बी एन इक्यावन हज़ार दो सौ का पी एभव दो सौ बीस सर एक सौ नब्बे टारगेट दो सौ पचास से दो सौ अस्सी। ठीक है, अगर ये जाता है तो ज़रूर इसमें लेना चाहिए। इक्यावन सॉरी इक्यावन एक सौ का है ये एडिट, इक्यावन एक सौ का पी है। ये देखिए जिसके लेवल आएंगे उसमें ट्रेड करिए, नहीं आएगा टाटा कंज्यूमर और कोल इंडिया। कोल इंडिया रहेगा पॉजिटिव, इसी एरिया से रहना चाहिए। हालांकि ये ऊपर से गिरावट दिखा रहा है, लेकिन मुझे नहीं लगता है कि गिरावट होना चाहिए। टाटा कंज्यूमर पॉजिटिव हो जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और टाटा कंज्यूमर का अच्छा लेवल है, एक मुझे लग रहा है बारह सौ बीस तक इसको जाना चाहिए, बारह सौ पंद्रह और बारह सौ बीस। इसका अगर इंस्टा ऑप्शन भी देखें तो बारह सौ पे छोटा हर्डल, लेकिन कोई ख़ास नहीं है। और बारह सौ पाँच से बारह सौ दस, चलिए देखते हैं। पीसीआर भी ठीक है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। तो एवरेज प्राइस मेरा हो गया है टाटा कंज्यूमर में, पोर्टफोलियो में देखते हैं तो टाटा कंज्यूमर में दो सौ चार रुपये का लॉस चल रहा है फिलहाल। देख सॉरी यहाँ आ, यहाँ दो सौ, ये टोटल है, इसमें उसका भी ऐड है, किसका, आ, कोल इंडिया का भी आपको एक्चुअली ये है दो सौ नवासी रुपये, ये टाटा कंज्यूमर का यहाँ पे आपको दिख रहा होगा, देखिए है ना, तीन सौ चौदह, दो सौ संतानवे ये। तो अभी इसका एवरेज प्राइस हमारा बारह सौ आठ रुपया पाँच पैसा है, बारह सौ छः चल रहा है। अभी देखते हैं सस्टेन करता है ऊपर या नहीं। टाटा कंज्यूमर जा नहीं रहा है दोस्तों, तो टाटा कंज्यूमर को भी हटा देंगे, क्योंकि देखिए ज़्यादा लॉस लेने से अच्छा है, बड़ा लॉस लेने से अच्छा कि छोटा समय निकल जाइए पहले, उसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं, कोई शर्मिंदगी एहसास नहीं होता है। और उसके जगह जहाँ पे आपको मूवमेंट मिले आपको वहाँ पे चला जाना है, है ना, तभी आपका काम होगा। तो अभी मैं इसको शिफ्ट करता हूँ गोदरेज सीपी में और डायरेक्टली वन फिफ्टी क्वांटिटी को मैं बाय करता हूँ गोदरेज सीपी में। गोदरेज सीपी का चार्ट थोड़ा सा ना मुझे लग रहा है यहाँ पे ठीक ठाक बन रहा है। गोदरेज सीपी ये देखिए पंद्रह सौ, और ये मैंने ले लिया है गोदरेज सीपी का ऑर्डर बुक में आपको आ जाएगा, तीन ऑर्डर है गोदरेज सीपी, पंद्रह सौ रुपया पंद्रह पैसा पे लिया है, पंद्रह सौ पंद्रह चल रहा है, तो पोजीशन जो है पंद्रह रुपये का प्रॉफिट है। और जो है इसका फंड यूटिलाइज हुआ है, फंड यूटिलाइज हुआ है पाँच हज़ार अभी है, है ना, यानी कि आप पैंतालीस, पैंतालीस हज़ार के आसपास है, तो पैंतालीस चार तिया बारह, तेरह चौदह सौ का प्रॉफिट होना चाहिए, तभी तो लॉस भी कटेगा तो भी एक ही परसेंट बचेगा। तो चलिए वेट करते हैं, अभी देखते हैं गोदरेज सीपी में साठ रुपये का प्रॉफिट हो रहा है और ये प्रॉफिट मुझे कहाँ तक लेके जाता है। गोदरेज सीपी मुझे लग रहा है पंद्रह सौ तीन के ऊपर एक मूवमेंट बनेगा गोदरेज सीपी में। <clears throat> हालांकि टाटा कंज्यूमर भी है सही, उसमें भी खराब भी नहीं है, लेकिन हो जाता है कभी कभार आपका स्टॉक जो लेते हैं आपका साइडवेज हो जाता है। ये ऑल टाइम हाई पे वापस से पहुंचा हुआ है गोदरेज सीपी। अगर ये पंद्रह सौ सत्ताईस अट्ठाईस का एक हर्डल है यहाँ, मुझे लग रहा है ठीक ठाक एरिया है गोदरेज सीपी का। लो लगाया है चौदह सौ इक्यासी, ठीक है, और हमारा भी इसमें प्रॉफिट दो सौ अठारह रुपये का हो गया। तो देखिए अब जो बचा है चार सौ निन्यानवे का बचा है लॉस, धीरे धीरे ये कवर हो जाएगा। जैसे इधर प्रॉफिट होगा इधर जो है आपका ये कम होता चला जाएगा, ठीक है। छः सौ उनचास, सात सौ चौबीस, छः सौ सत्ताईस, इधर प्रॉफिट होता रहेगा, इधर माइनस होता रहेगा, अंत में जो है आपका कवर हो जाएगा। पंद्रह सौ आज का हाई है, यहाँ से पॉजिटिव बना पंद्रह सौ दो रुपया पचास पैसा, पंद्रह सौ दो, पंद्रह सौ इस एरिया को ब्रेक करेगा तो आपको एक तेज मूवमेंट बनेगा ऊपर की साइड में। फिलहाल गोदरेज सीपी का लेवल क्या है, चौदह सौ चालीस, चल रहे हैं पंद्रह सौ के आसपास में, ठीक है। यहाँ बहुत ही बढ़िया है। ऊपर की साइड में पंद्रह सौ बीस, चौरासी हजार रजिस्टेंस है कॉल साइड में, पुट में मात्र एक हजार है। तो पंद्रह सौ बीस के ऊपर जाने को ये तैयार होगा नहीं, कोशिश तो कर रहा है लेकिन सक्सेस कर जाए तभी तो। यहीं पर से आके पंद्रह सौ पर ही ये रेजिस्टेंस ले रहा है। चलिए देखते हैं। हाँ, इसमें एक कॉलम की जो मैं बात बता रहा था आप लोगों को कि वो कॉलम कौन सा मैं ऐड करूंगा, वो ऐड करूंगा, उसको मैं क्या नाम दूं, उसको नाम देना चाहूंगा मैं आ, सैलरी, ठीक है। इसको मैं नाम दूंगा सैलरी। एक मिनट, यहाँ पे टाइप नहीं हो रहा है, आएगा। तो दोस्तों इक्यावन एक सौ का जो पी है उसने दो सौ अस्सी तक का मैंने फाइनल टारगेट दिया था, इसने हाई लगाया है दो सौ इक्यासी रुपये कुछ पैसे का, तो लगभग लगभग काम हो ही गया। दो सौ पच्चीस के ऊपर दिया था, दो सौ बीस के ऊपर, तो काम हो ही गया। ऑल टारगेट डन कर सकते हैं आप इसको। चलिए मैं इसको लिख दूं ऑल टारगेट डन, है ना। <clears throat> बी एन इक्यावन एक सौ का पी। तो अपना काम इधर आपका हो गया। कॉल का लेवल आया है नहीं तो कोई बात ही नहीं, कॉल का लेवल नहीं आया तो नहीं आया, कोई दिक्कत नहीं, जिसका लेवल आया उधर अपना काम हुआ। और इधर सो हटाइए, मैं उस टर्मिनल पे सिर्फ कैश में ही लूँगा ट्रेड, ऑप्शन में ट्रेड नहीं लूँगा, ठीक है। आ, जो चैलेंज वाला ट्रेडिंग है उस पर। बैंक nifty का सारा टारगेट कंप्लीट हो चुका है, कोई बात नहीं। ये 1505 थोड़ा हर्डल है <clears throat> गोदरेज सीपी का, ब्रेकआउट करेगा तो सीधा आपको ऊपर के लेवल दिखाएगा। तो मार्केट का पुट ऑप्शन का तो टारगेट डन हो गया दोस्तों, आप लोगों को जो मैंने दिया। अभी मैं देखता हूँ मामला कहाँ पे, कंटिन्यू बैंक nifty फॉल में ही है, तो देखते हैं अगर बैंक nifty में मूवमेंट बना तो बैंक nifty में ट्रेड होगा, अदरवाइज मेटल आज कैसा है। वेदांता, जेएसडब्ल्यू स्टील का लेवल देखे, कल भी शायद जेएसडब्ल्यू स्टील निगेटिव ही था, फिर बाद में कवर करके पॉजिटिव हुआ था। ओके ठीक है। कोल इंडिया है आपका, बजाज फिनसर्व को देखा जाए अगर, वाह कंटिन्यू फॉल है, चलिए ठीक है कोई बात नहीं। कैंपस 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 तो लेना नहीं। और विंडो फार्मा पॉजिटिव है, दवा में वो कैंसर उंसर का कुछ आया ना तो उन सब के वजह से पॉजिटिव मूवमेंट बना है। और विंडो फार्मा, चलिए और विंडो फार्मा या फिर बैंक nifty, बैंक nifty का एक ट्रेड लेते हैं, ठीक है। आपका इसमें नहीं, इसमें मुझे लगता है बैंक nifty का मुझे लेने नहीं देगा, मैंने फ्यूचर एक्टिवेट नहीं करवाया है, मैंने ना फ्यूचर एक्टिवेट नहीं करवाया है। मुझे जहाँ तक याद आ रहा है मैंने फ्यूचर को एक्टिवेट ही नहीं करवाया है, अभी पता चल जाएगा। फ्यूचर एक्टिवेट नहीं करवाया है, करवाना पड़ेगा लग रहा है फोन करके।
इक्यावन हज़ार इम्पोर्टेंट सपोर्ट है बैंक nifty का। मैं एक बार उनको कॉल करके देखता हूँ, अगर वो एक्टिवेट कर देता है तो फिर यहाँ पर अपना काम हो जाएगा। ठीक है, मिलता हूँ थोड़ी देर में। बैंक nifty का कॉल ऑप्शन ले लिया दोस्तों, साठ शेयर यानी कि चार लॉट लिया, चार सौ अस्सी का प्रॉफिट चल रहा है, पाँच सौ संतानवे देखिए उसने कर दिया। दो मिनट में मैंने किया कि ये बोलो ठीक है आप लीजिए, आपका एक्टिवेट है, उन्होंने यही कहा। तो मैंने मारा तो संजोग से ये मुझे मिल गया, कुछ किया होगा पता नहीं। बैंक nifty यहाँ से मूवमेंट का ये अच्छा सपोर्ट एरिया है, ठीक है। और मुझे लग रहा है ये इक्यावन हज़ार एक सौ पचास दो सौ तक जाना चाहिए बैंक nifty को, और मुझे मिल गया छः सौ तीस रुपये का प्रॉफिट, पाँच सौ, चार सौ छियालीस, चार सौ सैंतीस, चार सौ सड़सठ, चार सौ बावन। तो यहाँ से इसका प्रॉफिट मैं बुक कर लेता हूँ, इसका प्रॉफिट मैं बुक कर लेता हूँ। इक्यावन पचास इसने हाई लगा इक्यावन हज़ार अड़तालीस का, इसका हाई इक्यावन हज़ार छियालीस का। चलिए सात सौ अस्सी, आठ सौ चल रहा है, ये देखिए आठ सौ सत्ताईस, आठ सौ नौ, चलिए बढ़िया है। तो स्क्वायर ऑफ कर ही देते हैं, कर दिया। अब रिफ्रेश करता हूँ तो ये खत्म हो गया। पाँच सौ अड़तालीस का बुक हुआ है, लेकिन अभी भी मेरा नौ सौ बासठ रुपये का लॉस है। तो चलिए कोई बात नहीं है, लॉस तो होता रहेगा, प्रॉफिट होता रहेगा, कोई टेंशन नहीं है। क्या वो कवर हो पाता है या नहीं, ये हमें इंपॉर्टेंट देखना है। तो गोदरेज सीपी देखिए वापस से बाउंस करने का कोशिश कर रहा है, और टाटा कंज्यूमर भी एक अच्छा स्टॉक है, इस पर भी फोकस कर सकते हैं टाटा कंज्यूमर को वापस से एंट्री करने के लिए, उसमें भी कहीं कोई दिक्कत ना। देखिए टाटा कंज्यूमर वापस से बाउंस बैक किया है। चलिए अभी देखते हैं। और वेक्टर फूड कैसा है, अडानी पोर्ट, अडानी पोर्ट, और आपका है एच ए एल हल, हल भी देखते हैं, उसका भी कुछ आ, हुआ है मामला, आपका कुछ करार किया है रक्षा मंत्रालय के साथ में, ज़बरदस्त फॉल है हल में। चलिए देखते हैं, हल का एक छोटा सा क्वांटिटी लेने की कोशिश करते हैं, हालांकि बड़ा मूवमेंट वाला स्टॉक है हल। इस एरिया पे ये आया हुआ तो है हल, इसको ज़्यादा बड़ा क्वांटिटी नहीं लेंगे, बाय करेंगे इंट्राडे में पचास क्वांटिटी। और ये मार्जिन पता है कितना ढूंढ रहा है, ये मार्जिन ढूंढ रहा है आपका छियालीस हज़ार, मात्र पचास क्वांटिटी में छियालीस हज़ार वो ढूंढ रहा है। सोचिए, मैंने लिया है हल पे, अभी मिला नहीं होगा मुझे। ऑर्डर ओपन ऑर्डर है ना, मॉडिफाई कर देते हैं। ऑर्डर प्राइस बेरासी पे लिए हैं और बेरासी अस्सी चल रहा है, यहाँ पे तिरासी चल रहा है, बेरासी चल रहा है, तो इसको हम तिरासी भी कर सकते हैं, तिरासी कर देते हैं। करने देगा यहाँ से, जब वहाँ से है तो दे दिया क्या, दे दिया, कंप्लीटेड हो गया क्या, हाँ हो गया। तो पोर्टफोलियो में आते हैं, पोजीशन में देखिए पैंतीस रुपये का भी हल में माइनस है, कोई दिक्कत नहीं। अब पचास का प्रॉफिट है, साठ का प्रॉफिट है, एक सौ सत्रह, एक सौ अठारह का प्रॉफिट है, पचास। ये हल एक ट्रेड लिया है तो ऊपर से काफ़ी करेक्शन करके नीचे आया है, पूरा का पूरा फॉल है। चलिए अगर यहाँ से ये पचास पॉइंट भी चलता है, सैंतालीस तीस पॉइंट भी चलता है, सैंतालीस सौ तक आता है बीस पॉइंट, तो अपना काम इधर हो जाना चाहिए। सैंतालीस सौ बीस यहाँ। हाँ, ये मैं कह रहा था कि मैंने सैलरी, सैलरी नाम का एक कॉलम यहाँ पे बनाऊंगा, वो मैं आपको बता देता हूँ रीज़न। यहाँ टाइप नहीं हो रहा है, क्यों हो तो रहा है। हाँ, सैलरी नाम का एक कॉलम मैं बनाऊंगा। सैलरी मैं देखिए आठ सौ पंद्रह रुपये है ना, तो अब मैं सैलरी क्यों लगा, जैसे इंटरनेट चार्ज है मेरा, मेरा अपना मेहनत है, है ना, और भी बहुत सारा मिसलेनियस खर्चा है, तो उसके लिए भी मैं कुछ यहाँ पर से पैसा निकाल रहा हूँ। तो कितना निकालूंगा, तो फिफ्टी परसेंट, कितना <clears throat> net PL का फिफ्टी परसेंट, तो आठ सौ पंद्रह है, तो मैं इसको चार सौ रुपया मैं इससे विड्रॉ कर लूंगा और वो एक अलग रखता जाऊंगा, हालांकि रहेगा इसी में। तो वो जो चार सौ रुपया है वो मैं माइनस करके समझूंगा कि माइनस ही है मेरा पैसा, इसमें मुझे वो चार सौ रुपया हटा के सोचना है। अभी फिलहाल हल में पैंसठ रुपये का प्रॉफिट है, अभी देखते हैं पचासी का प्रॉफिट है, अठहत्तर है, हल ऊपर के डायरेक्शन में जाने की कोशिश तो कर रहा है। देखिए टाटा कंज्यूमर और गोदरेज सीपी भी ठीक था, ऐसा कोई ख़राब नहीं है वो, लेकिन मामला वही है कि वो जाता है थोड़ा लेट लेट से, रजिस्टेंस पर आ गया, रुक रुक जाता है तो दिक्कत है। अभी जैसे देखिए ये रजिस्टेंस को 1503 को ब्रेक ही नहीं करवा, ये बाय साइड का स्टॉक है इसलिए खरीदना ही है, लेकिन इस एरिया के ऊपर 1503 के ऊपर, ये 1503 के ऊपर ही जा ही नहीं रहा है, 1503 के ऊपर जाएगा अपना काम हो जाएगा, लेकिन नहीं जा रहा है तो नहीं जा रहा है, वही बात है, है ना। बाकी अडानी पोर्ट कैसा है ये देखें जरा, अडानी पोर्ट भी ठीक ही है। और हल कैसा चल रहा है, तीन रुपये, अठहत्तर रुपये, पचास रुपये, ये तो प्रॉफिट में आ जाएगा, इसको कोई दिक्कत नहीं है। इसका मैं ऑर्डर लगाता हूँ ऐसे छियालीस छियालीस नब्बे, अभी मैं लिमिट पर इसका ऑर्डर लगाता हूँ, ठीक है। देखिए ऑर्डर में आया क्या, ओपन में नहीं दिए थे ना, नहीं लगाया, यहाँ से लगाना पड़ेगा, यहाँ से लगाना पड़ेगा। आजा भाई, इसको छियालीस नब्बे या नब्बे में भी काट सकते हैं। हल एच ए एल हल, हालांकि है तो उसी जगह पर, सैतालीस सौ तक तो जाना चाहिए इसको, सपोर्ट एरिया पर है। बच्ची के स्कूल से फ़ोन था, कुछ डॉक्यूमेंट मांगा जा रहा है, पता नहीं क्यों, जबकि डॉक्यूमेंट तो सारा सबमिट है, फिर भी कोई बात नहीं। चलिए यहाँ देखिए इसमें मूवमेंट आ रहा है इसमें, और इसको भी मैंने तिरसठ रुपये का प्रॉफिट, सौ रुपये का प्रॉफिट चल रहा है, नब्बे चल रहा है, डेढ़ सौ, एक सौ पचास, नब्बे, एक सौ पचास, नब्बे, एक सौ पचास यही में चल रहा है, बिरासी, एक सौ पचास, दो सौ हो जाओ, नहीं नीचे होता है ऊपर नहीं होगा, हो जाओ, एक सौ पचास, एक सौ अड़तालीस, एक सौ चालीस, एक सौ अट्ठासी, तब अब ऊपर हो जाएगा। और यहाँ देखिए ये आ रहा है अट्ठासी नवासी, इसको ब्रेक करेगा सैतालीस सौ। देखिए मार्केट उसी जगह से फिर बाउंस कर रहा है, सही जगह से जहाँ से हम लोगों ने प्रॉफिट बुक किया है, बिल्कुल सही कर लिया। प्रॉफिट छोटा ही प्रॉफिट, कोई दिक्कत नहीं, लॉस भी छोटा बुक करना है, प्रॉफिट भी, है ना। थोड़ा दो चार ट्रेड करेगा क्योंकि हम लोग को अपना टारगेट लेना है तीन परसेंट के आसपास, पाँच परसेंट के आसपास एक टारगेट लेके चलना है, तो वो टारगेट आ जाता है तो अच्छी बात है, है ना। उसमें ब्रोकरेज देंगे तो प्रॉफिट के पैसे से ही काट के देंगे ना, घर के पैसे से थोड़े देंगे, समझ रहे हैं ना। चौरा पचासी का है हमारा, ये चौरासी साठ है, चौरासी पंचानवे, चलो मारो, पचासी को तोड़ दो, पचासी छियासी नहीं अट्ठासी को तोड़ो, तब मामला आएगा सैतालीस सौ की तरफ। चलो ऊपर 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 ऊपर, एक सौ चालीस, एक सौ पचास, एक सौ पचास को तोड़ ही नहीं रहा, दो सौ दस, अब तोड़ दिया, तोड़ दिया, तोड़ दिया, तोड़ दिया, तोड़ दिया, तोड़ दिया, ये देखिए तोड़ा, छियासी छियासी सतासी, ये देखिए तोड़ा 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 तोड़ा, यहाँ हो गया दो सौ सत्तर, दो सौ पैंतालीस, दो सौ पच्चीस, है ना, दो सौ तेरह, एक दो सौ पैंतालीस, दो सौ सत्तर, तीन सौ हो जाएगा, या तीन दो सौ अंठानवे, दो सौ पचास, थोड़ा थोड़ा लेते चलेंगे ना तो सारे कवर हो जाएंगे, उसमें कोई टेंशन नहीं है। ऊपर अड़तालीस सैंतालीस सौ तक चलो चलो चलो, सैंतालीस सौ तक चलो, तो चलो बाबू चलो सैंतालीस सौ तक आ जाओ, तो यहाँ तक हाँ आ जाओ अट्ठासी, यहाँ आ गया तीन सौ पचास, तीन सौ पचास, तीन सौ पचास, चार सौ, चार सौ, चार सौ, यानी कि नब्बे का पास में आ गया। तो जो मैं बोल रहा था कि नब्बे तो इक्यानवे हो गया। तो यहाँ पे दोस्तों मैं इसको क्या करता हूँ, हल को स्क्वायर ऑफ के लिए देखिए ज़्यादा बड़ा नहीं भी तो भी कोई दिक्कत नहीं है, है ना, आपको छोटा छोटा लेते जाना है। छियालीस बिरानवे, ये मैंने लगा दिया ऑर्डर छियालीस बिरानवे और निकल भी गया छियालीस बिरानवे पे। जी हाँ, पाँच सौ अड़तालीस रुपये का प्रॉफिट बुक हो गया। ये देखिए पाँच सौ अड़तालीस दिख रहा है, सॉरी हल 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 में यहाँ आपको दिखेगा, हल में पाँच सौ का पक्का पाँच सौ का प्रॉफिट बुक हो गया। तो अब जो लॉस बचा कितना बचा, चार सौ बासठ रुपये का बचा, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है, उससे कोई दिक्कत नहीं। एकदम छियालीस सौ बिरानवे इसका काम करते छोटे छोटे लेते हैं, काम फिनिश हो जाएगा। थोड़ा ब्रोकेज देंगे तो घरे के पैसा से थोड़े देंगे, मार्केट के पैसे से देंगे। अभी आप देखिएगा कोई दिक्कत नहीं है, आराम से काम होगा और होले होले ही होगा, कोई दिक्कत नहीं, होले होले से सब काम हो जाएगा। चलिए एम सी एक्स यहाँ पर सस्टेन कर रहा है, क्लोजिंग बावन इकसठ, बावन पचास। एम सी एक्स का लेवल क्या दिख रहा है, कमजोरी तो है, एमसीएक्स, चलिए एक एमसीएक्स में भी थोड़ा बड़ा प्राइस का स्टॉक है एमसीएक्स। एमसीएक्स को सेल करेंगे, इसको भी इंट्राडे में। इसका मार्जिन कितना मांग रहा है ये, ये मांग रहा है, बाप रे बाप, पचास क्वांटिटी में मांग रहा है बावन हजार पाँच सौ। पागल है, इतना पैसा क्यों देंगे भैया, बहुत हेवी है, बहुत हेवी मांग रहा है, बहुत हेवी मांग रहा है दादा, बहुत हेवी मांग रहा है। देखिए अच्छा किया हल से निकल गया प्रॉफिट लेकर, देखा। बैंक nifty वापस नीचे, कोई बात नहीं। चलिए इसको पैंतालीस क्वांटिटी में कितना ले रहा है, सैतालीस सौ पचास लिमिट, इसको कर दिया सेल, बावन पचास पर सेल लगा है, बावन सौ पचास मिल गया, पंद्रह क्वांटिटी दिया है, अब लग रहा है हो गया, हाँ हो गया। और इसमें एमसीएक्स का एक ट्रेड लिया है, जिसमें अभी इसको एक बार रिफ्रेश करेंगे तो पता चल जाएगा। एमसीएक्स हाँ मिला है, पैंतालीस शेयर बेचा है बावन सौ पचास पर, और ये भी बावन सौ पचास ही चल रहा है, थोड़ा नीचे आ रहा है, अड़तालीस हो गया था, और ये वापस से भी कुछ नहीं, नो प्रॉफिट नो लॉस में आ गए, इसमें आ जाएगा। आजा भाई नीचे आजा, कितना पॉइंट गिरे हो, मात्र तेरह पॉइंट तो गिरे हो तुम, तो तेरह पॉइंट गिरता नहीं, तुम तो सौ पॉइंट गिरता है, सत्तर पॉइंट गिरता है। आजा, बहुत जद्दोजहद के साथ रुका हुआ है। आर एस आई फिफ्टी को भी इसने नीचे ब्रेक डाउन किया है। चलिए एम सी एक्स, हाँ आ रहा है पैंतालीस, पाँच पॉइंट आ गया, तो यहाँ बन गया दो सौ पाँच रुपये का प्रॉफिट। चलो अब निन्यानवे हुआ, आजा कितना का लो मारा, हाँ दो सौ पाँच हो गया, यही कवर कर देगा। चलो चलो चलो, चालीस छत्तीस पैंतीस तक आ जाओ। हम्म, हम्म, हम्म। इसका जरा ऑप्शन डेटा देखे तो क्या बता रहा है, बावन सौ, इक्यावन सौ पचास, बारह हजार और तेरह हजार, ये इंपॉर्टेंट लेवल है। यहाँ पे बावन सौ पर, बावन सौ तक आ जाएगा तब तो काम ही हो जाएगा, है ना। बावन सौ पर आ जाएगा फिर तो काम ही हो जाएगा अपना बहुत सुंदर से।
अभी थोड़ा सा घट गया प्रॉफिट या फिर बढ़ गया, देखें एक सौ चार रुपये का। तो एम सी एक्स नीचे आ रहा है बावन सौ बयालीस पर, हम लोग का जो प्रॉफिट है तीन सौ तैंतीस रुपये का हो चुका है और अब इसको मात्र एक सौ उनतीस रुपये का लॉस बचा है। तो देखते हैं ये एक सौ उनतीस रुपये भी कवर हो पाता है या नहीं हो पाता है। अभी आप देखिए अब दो सौ पच्चीस का प्रॉफिट है, आ जाएगा, कोई दिक्कत नहीं। इसको नीचे की तरफ में बावन सौ तक, बावन सौ दस तक आना चाहिए। हालांकि यहाँ पर भी एक सपोर्ट है बावन सौ पच्चीस पर, यहाँ पर तो ये एरिया भी ठीक है, यहाँ पे भी प्रॉफिट बुक किया जा सकता है, उससे कोई दिक्कत नहीं है। और ये इस तरह का एक बड़ा बड़ा कैंडल अगर मार दे चालीस पॉइंट का तो मज़ा आ जाए। आ रहा आ रहा है, नीचे आ रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। वेट करते हैं और धीरे धीरे ये नीचे आने के कगार पर है। आ जाएगा, आ जाएगा, आजा भाई आजा, तोड़ो तो बावन सौ चालीस को तोड़ो नीचे की तरफ। तब तक मैं हम अपना कुछ और काम कर लें। बावन सौ चालीस को तोड़ो, बावन सौ बयालीस पच्चीस का लो लगा रहा है खाली, दो सौ पच्चीस, एक सौ चौरानवे, तीन सौ आठ, अब एक सौ छप्पन, चलो कवर करो। यहाँ कितना चल रहा है इसका, बावन सौ तैंतालीस चल रहा है ना, तो मैं इसको भी बावन सौ तैंतालीस पे बुक ही कर लेता हूँ। बावन सौ तैंतालीस या फिर बावन सौ चालीस, स्क्वायर ऑफ चालीस। चलिए लगाया है मैंने ऑर्डर बावन सौ, ऑर्डर जो लगाया है मैंने यहाँ पे आपको दिखाता हूँ।
ऑर्डर ओपन ऑर्डर में देखिएगा एक मिलेगा आपको बावन सौ बयालीस रुपये पचास पैसे पे, ठीक है। और ये अभी चल रहा है बावन सौ सैंतालीस रुपये पे, एक सौ आठ रुपये का प्रॉफिट है, कवर हो जाएगा और हम लोग प्रॉफिट में आ जाएंगे, कोई टेंशन नहीं है। अभी साढ़े तीन सौ का लॉस बचा है, आ गया ना वहाँ से लॉस कवर करके यहाँ तक। अभी देखते हैं और कवर हो जाएगा, कोई बात नहीं। हालांकि ये दो कैंडल का जो यहाँ पे सुबह में इसने सपोर्ट बनाया उसी के पास से ये बाउंस कर रहा है, तो वेट करते हैं। देखिए यहाँ हल में सैंतालीस सौ का जो लेवल था वो कंप्लीट हो गया, नीचे से ज़बरदस्त इसने कवर किया है और बहुत ही शानदार तरीके से काम इसने किया, अपना काम इसने कर दिया। चूँकि बैंक nifty ऊपर की तरफ में भागा, उसके साथ साथ हल भी भागा है। एमसीएक्स थोड़ा सा यहाँ से मूवमेंट दिखाने की कोशिश कर रहा है, उनचास, हालांकि अब मेरा प्रॉफिट घट गया होगा, मात्र सोलह रुपये का है। देखते हैं अभी कवर हो जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, आ जाएगा। कहाँ गया यहाँ इसका अभी मैं जो नब्बे अठारह चल रहा है ना, अभी मैं इसका ऑर्डर जो लगा रखा हूँ उस ऑर्डर को अभी मैं कैंसिल करता हूँ, ठीक है। ऑर्डर को मैंने अभी कैंसिल कर दिया, कैंसिल कर दिया। देखिए ओपन में कोई ऑर्डर नहीं है, कैंसिल कर दिया। अभी अठारह रुपये का प्रॉफिट है मात्र, कोई दिक्कत नहीं। देखते हैं क्या इस कैंडल के बाद में इसमें मूवमेंट आता है या फिर ये यहाँ से फॉल करके नीचे आता है। इंपॉर्टेंट है एरिया। कल का लो था बावन ग्यारह, बावन सौ इंपॉर्टेंट सपोर्ट है, बावन सौ के पास आ गया तब तो मामला ही शानदार हो जाएगा। हाँ, यहाँ पे देखें एम सी एक्स, इसका बायर और सेलर का भी अगर आप डिफरेंस हम लोग देख लें ज़रा, बायर और सेलर पैंतालीस परसेंट बाय ऑर्डर है, छियालीस परसेंट चौवन है सेलर है, ठीक है। नीचे आया वापस, एक बार रिफ्रेश करेंगे तो प्रॉफिट बढ़ जाएगा। एम सी एक्स ही तो देख रहा हूँ ना, एम सी एक्स में यहाँ प्राइस चल रहा है, अच्छा उनचास हो गया, अभी पैंतालीस हुआ था, कोई बात नहीं। चौवन रुपए का।
वेट करते हैं इस कैंडल के बाद, देखिए क्या कहते हैं। अब कॉस्ट टू कॉस्ट हो गया, बावन सौ पचास ही हम लोग का लेवल है, फाइव टू फाइव जीरो। इस हिसाब से देखें तो चार सौ सत्तर रुपये का भी हम लोग लॉस में है। चौवन दो। चलो भाई नीचे आओ, शाबाश, आ जाओ, वाह, नीचे नीचे नीचे। ये कभी छियालीस का लो लगाता है, कभी पैंतालीस का लो लगाते हैं और यहीं पे ये घुमा रहा है। बीस रुपये का प्रॉफिट में हूँ, लेकिन कोई खास नहीं, आना चाहिए नीचे। बैंक nifty में अच्छा मूवमेंट आया है ऊपर की तरफ में, बाब इक्यावन हज़ार एक सौ पचास के एरिया को ब्रेक कर रहा है, सही है, बिल्कुल सही जगह से बाउंस भी किया, जिसमें हम लोगों ने कॉल ऑप्शन में प्रॉफिट भी बनाया और वहां से निकल गए। और इसमें देखें अड़तालीस, इसमें छप्पन का प्रॉफिट है, कोई खास नहीं है। आजा नीचे यार, रुक रहा है, रुकना हुआ स्टॉक में ना तो फिर दिक्कत हो जाता है, वहां पे वो ताकत गेन कर लेगा धीरे धीरे, है ना, और वहां से वो बाउंस कर सकता है। ऐसा होता है कई बार, जिस जगह पे वो बार वो चार पाँच दस कैंडल रुकता है, जैसे देखिए यहाँ पे चार पाँच कैंडल रुका, ताकत गेन कर रहा है, गेन करने के बाद सडनली ब्रेकआउट करेगा, तो यहाँ पे दिक्कत का सामना करना पड़ सकता है। इसलिए ये भी ध्यान रखना रहता है कि हम लोगों को निकलना है तो सही जगह से निकले या पहले निकल जाए। ये देखिए हल जो है एकदम ब्रेकआउट पे ब्रेकआउट मारे जा रहा है, आएगा हल देखिए ऊपर की साइड में एकदम भागे जा रहा है, कोई बात। गोदरेज सीपी भी दिए थे आप लोगों को हम, गोदरेज सीपी चौदह सौ चौरानवे, ठीक है। ये जब तक पंद्रह सौ चार या तीन को ब्रेक नहीं करे तब तक नहीं जमेगा मामला। रिलायंस में ठीक ही है रिलायंस पच्चीस, एमसीएक्स रुका हुआ है, रुक जाता है तो दिक्कत फिर देने लग जाएगा। रुकने या नहीं, रुकना नहीं, या तो तुम ऊपरे मूवमेंट या नीचे, इस तरह से रुकेगा। देखिए यही का ये ताकत स्ट्रेंथ गेन करता है, फिर वो ऊपर भागता है ना, तो ये दिक्कत का सामना करना पड़ सकता है। और देखिए देखिए कैसे तेजी से ये भागा। तो वापस से नौ सौ चौवालीस टका हो गया, यानी कि छः सौ रुपये का इधर सामना करना पड़ रहा है। चलिए देखते हैं अभी ये सस्टेन करता है या फिर नीचे गिरता है। वो मामला रुक गया ना, रुकने के बाद दिक्कत करता है, रुकना नहीं चाहिए। सीधे आता है तो सीधे नीचे आ जाए, रुक जाएगा तो दिक्कत है। चार सौ पचहत्तर। हम्म, हम्म, स्कैंडल के बाद गोदरेज सीपी दोस्तों देखिए जैसे ही पंद्रह सौ तीन को ब्रेक किया, पंद्रह सौ ग्यारह बारह का हाई मार दिया, तो फर्स्ट टारगेट डन हो चुका है गोदरेज सीपी का, फर्स्ट टारगेट डन है ना। गोदरेज सीपी एकदम वो लेवल के ऊपर जाने पर ही आपका प्रॉफिट बनेगा, नहीं जाएगा तो नहीं बनेगा। लेकिन लेवल आया तुरंत से काम भी अपना हो गया, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। तो प्रॉफिट को धीरे धीरे एंजॉय करते रहिए। एमसीएक्स सेल साइड ही देखेंगे, उसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है एमसीएक्स में।
और अभी एमसीएक्स क्या चल रहा है, बावन सौ तिरपन चल रहा है, बावन सौ पचास, इस कैंडल ने बावन सौ पचास का ही लो मारा है और अभी बावन सौ पचास पे पंचानवे पैसा पे चल रहा है। इसके नीचे आएगा तो ये बावन सौ, बावन सौ दस तक जाने के चांस बना सकता है। लेकिन आज का जो सपोर्ट एरिया है वो है बावन सौ अड़तीस के आसपास, सॉरी छत्तीस के आसपास में। अगर ये ब्रेक डाउन हो जाता है तो आपको फॉल देखने को मिलेगा एमसीएक्स में बड़ा वाला, और बावन सौ तक आने के फिर चांस बना सकता है। तो देखते हैं, समय लगाएगा, आता है कि नहीं आता है, अभी पता चल जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। समय हो गया है दोस्तों ग्यारह बज के बावन मिनट और देखिए आठ सौ अस्सी का टोटल लॉस काट के चार सौ बीस रुपये का प्रॉफिट हो चुका है। आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, हालांकि और भी प्रॉफिट हुआ था, ये बावन सौ चौबीस तक आया था तो और भी अच्छा प्रॉफिट था बावन सौ पच्चीस तक, अभी फ़िलहाल बावन सौ तीस है। तो मुझे लगता है ये धीरे धीरे बावन सौ दस पंद्रह तक आना चाहिए, आ जाएगा। और मेरा जो लॉस था वो लॉस सारा रिकवर हो चुका है, कोई टेंशन वाली, मात्र चार सौ सत्रह रुपये का है, तो मैं पाँच सौ पच्चीस हो चुका है और मुझे लग रहा है आज इसी से संतुष्टि करना पड़ेगा, है कि नहीं। तो मैं ऐसा करता हूँ कि जो प्रॉफिट आ रहा है दोस्तों मैं उसको बुक कर लेता हूँ, वो ज़्यादा बेहतर है। और फिर सारा एक्सेल में मेंटेन करेंगे और उसके बाद आपसे मैं बात भी करूँगा। बात ये कि वो सैलरी वाला जो कॉलम है, ये जो सैलरी वाला कॉलम है, ये मैं लूँगा, ये मैं लूँगा हर अमाउंट में, चाहे दो सौ का प्रॉफिट हो, पर मैं सैलरी लूँगा ज़रूर, क्योंकि ये मेरा मेहनत है, मैंने मेहनत किया तो ही मुझे पैसा मिला, अदरवाइज मुझे पैसा नहीं मिलता। तो आ, यहाँ ऐप में लॉगिन हो गया, दोबारा से जाता हूँ पोजीशन में और इसको पहले काटने की कोशिश करता हूँ। इसको मैंने काट दिया, स्क्वायर ऑफ, चलिए मैंने इसको काटा, सौ अट्ठाईस, चलिए ये मैंने काट दिया, ठीक है, हाँ कोई दिक्कत नहीं। तो अब जो है बावन सौ तीस पर कट गया, तो अब धीरे धीरे जो है मैं यहाँ पे सब मेंटेन कर लेता हूँ और पॉज करके मेंटेन करो, कारण कि ट्रेडिंग दो चार बार हो गया ना तो आप लोगों को लगेगा बोरिंग, तो इसके लिए मैं पहले यहाँ मेंटेन कर लेता हूँ। तो दोस्तों सब ऐड कर लिया यहाँ पे और आप देखिए एमसीएक्स में नौ सौ रुपये का प्रॉफिट हुआ है और आज थोड़ा ओवर ट्रेड हो गया, इसके लिए आप भी देख ही रहे हैं, क्योंकि हमारा टारगेट है कि हमें प्रॉफिट लेके जाना है और अगर प्रॉफिट लेके जाना है तो उसमें कुछ हो सकता है। अब देखिए आप लोग कह सकते हैं कि ब्रोकरेज कट जाएगा, अब बताइए जो भी ब्रोकरेज कटेगा तो मेरे घर से जाएगा क्या? नहीं जाएगा ना, इसी में से न जाएगा, बीस रुपया आएगा ब्रोकरेज काट के हमको, लेकिन मेरे घर से तो कुछ नहीं जाएगा, ये आप बात समझिए। इसी तरह से यहाँ पाँच सौ अड़तालीस रुपये का प्रॉफिट हुआ, ये भी कर लिया बैंक nifty का। कोल इंडिया में लॉस हो गया एक सौ पंचानवे का, तो इसको मैं माइनस कर देता हूँ, इसमें लॉस हो गया, इसको माइनस कर दिया, प्रॉफिट हो गया, इसमें प्लस हो गया।
हल में, और माइनस आपको कर दिया टाटा कंज्यूमर में माइनस कर दिया, रेड हो गया। तो देखिए आज का जो है आ, काटता हूँ यहाँ पे ओवरऑल ऑटो सम किधर गया, ये है क्या ऑटो सम, नहीं देखते हैं कहाँ पर है, ऑटो सम होना चाहिए कहीं पर, शायद जो है अभी फंक्शन में जाके सम पे क्लिक करेंगे तो आप देखिए टोटल पाँच सौ सत्ताईस रुपया, देखिए आपको यहाँ दिखाता हूँ पाँच सौ सत्ताईस रुपया पचपन पैसे का मुझे प्रॉफिट हो रहा है। इंटर करता हूँ तो पाँच सौ सत्ताईस रुपया पचपन पैसे का मुझे प्रॉफिट हो रहा है नेट काट के, ठीक है। मतलब अभी अब ब्रोकरेज में जो कटेगा उसमें से, तो मान लीजिए ब्रोकरेज काट के सौ टका आ जाएगा, तो मेरे जेब से तो कुछ नहीं जाएगा। और इसमें मैंने गड़बड़ी कर दिया कोटक में, जानते हैं क्या, मैं आपको बताता हूँ क्या हो गया कोटक में। कहाँ के पोजीशन तो कुछ है नहीं ऑर्डर में, इसको मैंने बावन सौ बीस का टारगेट लगाया था कोटक बैंक में, लेकिन गड़बड़ी क्या क्या भूल गया कि इसको मोबाइल ऐप से टारगेट लगाना है। मैंने यहाँ टारगेट लगा दिया और यहाँ लगा दिया सिस्टम पर, तो ये एक्टिव ही नहीं हुआ और ये बावन सौ अट्ठाईस पर कट गया। और जबकि ये बावन सौ सत्रह का लो मारा, तो मैंने कहा चलो हो गया होगा, तो देखता हूँ तो बावन सौ अट्ठाईस पर ही एग्जिट किया हुआ है, बावन सौ अट्ठाईस पर देख रहे हैं। और ये अभी भी रीऑर्डर में पड़ा है ऐसे करके, तो इसका तो कोई यूज नहीं है, ये तो खत्म हो गया, हमारा कोई पोजीशन है भी नहीं, खत्म। देखिए चलिए पोर्टफोलियो और यहाँ पोजीशन, कोई भी पोजीशन नहीं है, खत्म। ये कौन चीज, ये माइनस कैसे दिखा रहा है, इसको करता हूँ, ये गड़बड़ है। अच्छा यहाँ को आ नहीं रहा है, यहाँ पे प्रॉफिट प्रॉफिट कुछ आ नहीं रहा है, ये एवरेज कॉस्ट पर है, इस पर नेट का इशू है, अभी आ जाएगा। मैं एक बार यहाँ पे देख लूँ, हाँ यहाँ ठीक है, मोबाइल ऐप में ठीक है, दिख रहा है पाँच सौ अट्ठाईस रुपया कहाँ दिखेगा, यहाँ देखिए ऊपर हरा हरा ऐसा टाइप का दिख रहा होगा, दिख रहा है कुछ हरा जैसा, तो यहाँ यहाँ आ गया, आ गया, देखिए पाँच सौ अट्ठाईस प्रॉफिट, ठीक है। तो ये आ गया, तो इधर हम हमको लगा रहे ये क्या हो गया, तो अब हमारा पाँच सौ अट्ठाईस, अब मान लीजिए काट के सौ डेढ़ सौ आएगा, हाँ नहीं बना कल के जैसा, गड़बड़ हो गया, गड़बड़ ये हो गया। इसका मैंने टारगेट लगाया था देखिए ये, लेकिन मुझे मैं भूल गया कि मुझे सिस्टम से नहीं बल्कि मोबाइल ऐप से एम सी एक्स में लगाना है टारगेट। बावन सौ बीस का मैंने लगाया था और ये बावन सौ अट्ठाईस पे ही काट दिया, देखिए बावन सौ अट्ठाईस है ना, जबकि मैंने टारगेट लगाया था बावन सौ बीस का और बावन सौ सत्रह तक गया तो टारगेट आ गया था। तो मैंने देखा कि मुझे तो कम से कम आना चाहिए चौदह सौ रुपये का, तेरह साढ़े तेरह देखता नौ सौ नब्बे तक देख रहा हूँ, अरे यार ये तो यहाँ गड़बड़ हो गया। तो ये बात है। तो चैलेंज दोस्तों, ये वाला जो चैलेंज वाला है तीन से पाँच परसेंट वाला, इसका काम आज का फिनिश हो गया। हम लोग उनचास हज़ार नौ सौ से स्टार्ट किए थे और अभी फंड कितना हो गया है, चलिए फंड एक बार चेक कर लेते हैं हम लोग। फंड अभी फ़िलहाल कितना दिखा रहा है, फंड दिखा रहा है आपका पचास हजार सात सौ तिहत्तर रुपया, है ना। आज वाला पैसा जुड़ा नहीं है, आज वाला पैसा जुड़ेगा वो कल, जो भी काट पीट के सौ टका जुड़ेगा, पर जुड़ेगा, है ना, जुड़ेगा जरूर, ठीक है। चलिए बहुत बहुत धन्यवाद। बहुत सारे लोग कहेंगे गधा बेवकूफ कमीना, इस टाइप का बहुत सारे लोग मुझे बोलेंगे गधा बेवकूफ छीट उल्लू पट्टा, ब्रोकरेज जाएगा ये वो। अरे भैया ब्रोकरेज जाएगा तो मेरे जेब से थोड़ी जाएगा मालिक, वो तो मैं मार्केट से ही लेके दे रहा हूँ उसको, मेरे जेब से जाता तब तो एक बात होती। कॉमन सेंस यूज करिए, है ना। और अगर कुछ पैसा आ गया मान लेते हैं, तो यहाँ पर हम उसमें से कुछ सैलरी ले लेंगे अपना, पचास टका आएगा तो पच्चीस टका लेंगे, लेंगे जरूर, ठीक है, वो हम अपना रखते जाएंगे अलग से। चलिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। एक छोटा सा अपडेट है आपके लिए। देखिए पहले समय आप देख लीजिए, समय हो गया तीन बज के नौ मिनट हो चुका है और एक हल्का सा ट्रेड मैंने ले लिया था दोबारा से, किसमें, एमसीएक्स में, और मैं भी रिफ्रेश करता हूँ पूरा और जो एक्सेल सीट है फिर से उसको मेंटेन कर देता हूँ। पोर्टफोलियो में आएंगे, पोजीशन में देंगे तो आठ सौ पैंतालीस रुपये का प्रॉफिट हुआ है। तो जो टारगेट था लगभग वहां तक पहुंच गया, लेकिन आपको भी पता है कि इतना तो प्रॉफिट होगा नहीं, ब्रोकरेज कटेगा, तो हम अब हमको लगता है कि पाँच सौ छः सौ रुपये का प्रॉफिट हमें हो जाना चाहिए। वो तो खैर आने के बाद पता चलेगा, जो आपका आएगा ना कॉन्टैक्ट नोट, तो उससे पता चल जाएगा। तो अभी मैं फिलहाल इसको मेंटेन कर देता हूँ। यहाँ पे भी प्रॉफिट में लिख देता हूँ आठ सौ पैंतालीस रुपये का। इसमें मैंने दोबारा से चालीस क्वांटिटी यानी कि टोटल नब्बे क्वांटिटी हो गया था। एवरेज प्राइस चेंज हुआ है वो भी चेंज करने के बाद मैं देख लूँगा। और यहाँ पे जो प्रॉफिट इसका हुआ है सिर्फ एमसीएक्स का, वो मैं आपको यहाँ पे दिखा दूँ। एमसीएक्स का प्रॉफिट हुआ है M C X, M C X, M C X, चलिए यहाँ पे देख लेते हैं। एमसीएक्स तेरह सौ सात रुपये। देखिए यहाँ पे हाईलाइट नहीं है लेकिन आपको नजर आ रहा होगा इस जगह पे, देखिए है ना, तेरह सौ सात रुपये है यार, बाय सेल आ जाता है तुरंत, कैसे देखेगा लोग। ये खाली ब्रोकर, बड़ा बड़ा ब्रोकर नाम बनता है, काम कुछ नहीं रहता है। तेरह सौ सात रुपये, वन थ्री जीरो सेवन, देखिए अभी यहाँ पर कर दूंगा आपको दिखेगा ही नहीं, बाय सेल आ जाता है तो आप कहिएगा क्या हो गया, है ना। तो तेरह सौ सात रुपये का प्रॉफिट बन गया वन थ्री जीरो सेवन का। तो यहाँ पे मैं इसको मेंटेन कर देता हूँ one three zero seven, one three zero seven. अब जो है अगर आप इसको देखेंगे तो प्रॉफिट लॉस काट के मेरा कितना बना आज का, वो देखिए यहाँ इंसर्ट गया, फंक्शन में गया, सम किया तो बन गया आठ आठ सौ चौवालीस रुपया, ठीक है, एट हंड्रेड फोर्टी फोर रुपीज़ मेरा यहाँ पे बन गया। आप देखिए आठ सौ चौवालीस रुपये, और यहाँ देखिए कितना दिखा रहा है, आठ सौ पैंतालीस रुपये, है ना, सेम आ गया। तो अपना काम हो गया, जो टारगेट था लगभग लगभग पूरा हो गया। फंड आप देखते हैं वापस से तो फंड वही है, अभी इसमें आज वाला ऐड नहीं हुआ है तो कल ऐड होके आ जाएगा, ठीक है। चलिए अब बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों, चैलेंज का दूसरा दिन भी सक्सेसफुल रहा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। चलिए बहुत बहुत धन्यवाद।